आदरणीय modi जी को मैं विनती करता हूं कि इस महाजनादेश के महासभा को आप मार्गदर्शन करें, संबोधित करें। modi जी आप आगे बढ़ो, हमारा नेता कैसा हो, modi modi.
प्रभू श्री राम आणि सीता मातेच्या चरण स्पर्शाने पावन आणि आदि माया आदि शक्ती महिषासूर मर्दिनी सप्तशृंगी मातेच्या निवासाने पवित्र अशा नाशिकाच्या या धर्मभूमीला माझा शतशत नमस्कार। महाराष्ट्र के लोकप्रिय और ऊर्जावान मुख्यमंत्री श्रीमान देवेंद्र फडणवीस जी, प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष श्रीमान चंद्रकांत दादा पाटिल, नासिक जिले के अभिभावक मंत्री भाई गिरीश महाजन जी, केंद्र में मंत्री परिषद के मेरे साथी श्रीमान रामदास आठवले जी, श्रीमान राव साहब दानवे पाटिल जी और भारतीय जनता पार्टी परिवार में जिनका आग्रह आगमन हुआ है, ऐसे छत्रपति शिवाजी महाराज के परिवारजन, मंच पर आसीन सभी महानुभाव, भाजपा के कर्मठ कार्यकर्ता, सभी मेरे साथी और विशाल संख्या में आए हुए मेरे प्यारे भाई और बहनों, आज मैं एक विशेष धन्यता अनुभव कर रहा हूं।
और मैं इसे अपने जीवन की बहुमूल्य पल मानता हूं, क्योंकि आज छत्रपति शिवाजी महाराज के वंशज छत्रपति उदयन जी ने खुद ने मेरे सर पर एक छत्र रखा है। ये सम्मान भी है और छत्रपति शिवाजी महाराज के प्रति दायित्व का भी संकेत है। नासिक की पवित्र धरती, महाराष्ट्र के कोटि-कोटि जन मुझे आशीर्वाद दें ताकि इसकी इज्जत के लिए मैं अपनी जिंदगी खपा दूं। हमारे यहां एक सांस्कृतिक परंपरा रही है यात्रा की। सदियों से यह परंपरा चली है। रामेश्वरम से कोई जाता है, गंगा जी का जल लेके आता है और रामेश्वरी जी को अभिषेक करता है। यात्रा का हमारे यहां बड़ा महात्म्य रहा है, लेकिन साथ-साथ ये भी परंपरा रही है कि अगर सब लोग यात्रा में नहीं जा सकते हैं तो जो यात्रा कर करके अपने परिवार में वापस लौटते हैं तो उनको नमस्कार करते हैं, तो मान्यता है कि आधा पुण्य आपको मिल जाता है। मैं भी आज यहां देवेंद्र जी जैसे यात्री को नमन करने आया हूं।
क्योंकि आज देवेंद्र जी पे 4000 किलोमीटर की यात्रा में कोटि कोटि जनों ने आशीर्वाद बरसा करके उनके भीतर एक आध्यात्मिक, एक सामर्थ्य की चेतना को जगाया है। आज उनको मिलने के बाद, उनको नमस्कार करने के बाद महाराष्ट्र के लोगों के इस आशीर्वाद का कुछ हिस्सा भी मैं लेके जाऊंगा। अप्रैल में जब लोकसभा चुनाव बड़ी चरम पर थे, गर्मी भी बहुत थी, अब तब मैं डिंडोरी में एक सभा करने के लिए आया था, आपसे आशीर्वाद मांगने आया था। डिंडोरी की उस जनसभा में ऐसा जन सैलाब उमड़ा था और उसने ऐसे वाइब्रेशन क्रिएट किए थे कि पूरे देश में चल रही भाजपा की लहर को और प्रचंड बना दिया था। आज मैं देख रहा हूं कि अप्रैल की इस रिकॉर्ड तोड़ रैली से ये हमारा नासिक उससे भी आगे निकल गया है। जहां जहां मेरी नजर पहुंच रही है, लोग ही लोग नजर आ रहे हैं। देवेंद्र फडणवीस जी और उनकी टीम को महा आशीर्वाद देने के लिए ये जनसागर उमड़ आया है। पावन कुंभ की धरती पर ये जो दृश्य देखने को मिल रहा, ये अपने आप में लोकतंत्र के कुंभ का परिचय दे रहा है, एक स्पष्ट संदेश दे रहा है।
और अब महाराष्ट्र की जनता ने ठान लिया है, आशीर्वाद उसी को मिलेंगे जो आशा के अनुरूप काम करेगा। और महाराष्ट्र की जनता ने ये मन बना लिया है। मैं महाराष्ट्र के राजनीतिक पंडितों को आह्वान करता हूं, वे तत्कालीन घटनाओं पर तो बहुत कुछ लिखते हैं, अच्छा भी है, लेकिन समय की मांग है कि महाराष्ट्र के राजनीतिक उतार चढ़ाव को लेकर के आने वाले दिनों में महाराष्ट्र की जनता को भी जरा अवगत कराएं। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के कारण, राजनीतिक अस्थिरता के कारण महाराष्ट्र जिस तेजी से आगे जाना चाहिए था, महाराष्ट्र जिस समर्थ के साथ देश को भी आगे ले जा सकता था, अकेले मुंबई महानगरी की चकाचौंध में महाराष्ट्र के दूर दराज क्षेत्र, महाराष्ट्र के गांव, गरीब किसान राजनीतिक अस्थिरता के शिकार हो गए। कोई भी हैरान हो जाएगा कि महाराष्ट्र, पुणे तो एक प्रकार से दूसरा काशी कहा जाता है, ज्ञान की नगरी कही जाती है। ज्योतिबा फुले से लेकर बाबा साहब आंबेडकर तक अनेक तेजस्वी ओजस्वी महापुरुषों को जिस धरती ने जन्म दिया है, छत्रपति शिवाजी महाराज की चरण रज आज भी हम लोगों को ऊर्जा देती है। उस महाराष्ट्र में कोई मुख्यमंत्री, कोई सरकार लगातार पांच साल न चलना, इतने बड़े लंबे कालखंड में सिर्फ दो ही उदाहरण, एक वसंतराव और दूसरे देवेंद्र जी।
देवेंद्र जी ने पांच साल अखंड अविरत साधना करके महाराष्ट्र की सेवा की, मैं बधाई देता हूं। लेकिन मेरा दुख बताना चाहूंगा, अच्छा होता कि पूर्व में भी महाराष्ट्र में सरकारें लंबे समय तक स्थिरता के साथ चली होती। और आपने भी देखा होगा कि पूर्ण बहुमत न होने के बावजूद भी स्थिर सरकार, प्रगतिशील सरकार, विकासशील सरकार, महाराष्ट्र को समर्पित सरकार, ये चला करके देवेंद्र जी ने महाराष्ट्र को एक नई दिशा दी है। अब महाराष्ट्र की जिम्मेवारी है कि फिर एक बार देवेंद्र जी के नेतृत्व में स्थिर राजनीति का फायदा उठाना चाहिए। मेरा ये सौभाग्य रहा है, आप लोगों ने इतने आशीर्वाद दिए हैं। मैं गुजरात का रहने वाला हूं, गुजरात को आपका छोटा भाई है। कभी आप ही के साथ एक ही थाली में खाना खाते थे। गुजरात अलग हुआ, महाराष्ट्र अलग हुआ, गुजरात बना सन साठ साठ में, महाराष्ट्र राज्य भी उसी समय बना एक मई को। और जनता जनार्दन के आशीर्वाद से गुजरात के पूरे जीवन में सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री के रूप में जनता की सेवा करने का सौभाग्य वहां के लोगों ने मुझे दिया। और इतना ही नहीं, पॉलिटिकल पंडितों को समझ नहीं आता है, वो तो वो इसके साथ गया तो ऐसा होगा, वो इसके साथ गया तो ऐसा हो गया, वो बैठ गया तो ऐसा होगा, वो खड़ा हो गया तो ऐसा होगा, वो इसी में उलझे होते हैं। जनता जनार्दन के प्रति समर्पण भाव की अपनी एक ताकत होती है। जो फायदा देवेंद्र जी को मिला है, जो कभी मैं राज्य में था तो मुझे मिला था। और जब लोकसभा का चुनाव हुआ ये हमारे पॉलिटिकल पंडितों को जरा मुश्किल है इन बातों को कहना, तो उनकी अपनी तकलीफें हैं। साठ साल के बाद, साठ साल के बाद पहली बार एक सरकार दोबारा चुन करके आई और पहले से ज्यादा ताकत लेकर के आई। ये हमारे देश में साठ साल के बाद हुआ है। और आपने देखा ना, जब आप ताकत देती है तो सरकार कैसे ताकत से काम करती है, करती है ना? आप खुश हैं? सौ दिन में नजारा देख लिया। ये आपकी ताकत है, ये आपके आदर्श का सामर्थ्य है, ये आपके आदेश के कारण हो पा रहा है। साथियों, थोड़ी देर पहले फडणवीस जी बता रहे थे कि कैसे पूरे महाराष्ट्र में जन जन के बीच जाकर उन्होंने अपने पांच वर्ष के काम का हिसाब दिया है। जो जिम्मेदारी आप सभी ने पांच वर्ष पहले इनको सौंपी थी, उसका रिपोर्ट कार्ड उन्होंने आपके सामने रखा है। बीते पांच साल में महाराष्ट्र को स्थिरता मिली, विकास मिला, कानून व्यवस्था का विश्वास मिला। बीते पांच साल में महाराष्ट्र को सामाजिक सद्भाव मिला, सहकार मिला और सरोकार का भाव भी मिला। बीते पांच साल में महाराष्ट्र को आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर का झाल मिला, तो यहां की सांस्कृतिक भव्यता को मान और सम्मान भी मिला। बीते पांच साल में महाराष्ट्र में निवेश का बेहतरीन माहौल बना, तो किसान को भी बेहतर सुविधाएं और सहयोग मिला। बीते पांच साल में महाराष्ट्र की बहनों को मुद्रा ऋण और स्व सहायता समूहों से स्वरोजगार के अनेक नए अवसर मिले, धुएं से मुक्ति मिली और पानी के लिए संघर्ष भी कम हुआ। बीते पांच साल में महाराष्ट्र के जनजातीय समाज की, बंजारा समाज की आवाज को बुलंदी मिली, उनके सपनों और आकांक्षाओं को नया विस्तार मिला। ये सिर्फ फडणवीस सरकार का रिपोर्ट कार्ड नहीं, ये महाराष्ट्र के उत्थान की कहानी है और आने वाले दिनों में और भव्यता का उसमें संकेत समाया हुआ है। साथियों, ये रिपोर्ट कार्ड सिर्फ पांच वर्ष बाद आया है ऐसा भी नहीं है, बल्कि भाजपा की हर सरकार की यह विशेषता रही है कि वो अपनी परफॉर्मेंस का निरंतर हिसाब देती रहती है। भाई और बहनों, लोकसभा चुनाव के दौरान जब आपके बीच में आया था तब भी मैंने आपसे कहा था कि देश के विकास की गति तेज होगी, समय सीमा के भीतर होगी और समय समय पर उसका हिसाब जनता जनार्दन के दरबार में आकर के देता रहूंगा। केंद्र में नई सरकार को बने सौ दिन पूरे हो चुके हैं और इस कार्यकाल का पहला शतक आपके सामने है, देश के सामने है। इस पहले शतक में धार भी है, रफ्तार भी है और आने वाले पांच वर्षों की एक साफ सुथरी तस्वीर भी है। पहले शतक में देश, समाज और दुनिया में नए भारत के नए दृष्टिकोण की झलक है। कठिन चुनौतियों से टक्कर की ललक भी है। पहले शतक में ही विकास का जोश भी है और भारत की वैश्विक ताकत का संदेश भी है। पहले शतक में वेलफेयर का विश्वास भी है और देश के अर्थतंत्र में सुधार का, रोजगार के नए अवसरों के निर्माण का प्रयास भी है। साथियों, इस पहले शतक में प्रॉमिस है, परफॉर्मेंस है और डिलीवरी भी है। हमने प्रॉमिस किया था कि महाराष्ट्र के देश के हर किसान परिवार को, चाहे वो महाराष्ट्र का हो, हिंदुस्तान के किसी भी कोने का हो, पीएम किसान सम्मान निधि का लाभ उसको देंगे और सरकार बनते ही ये काम हमने पूरा भी कर दिया।
आज देश भर में बीस हजार करोड़ रुपए से अधिक किसानों के खाते में ये रकम पहुंच चुकी है और जिसमें 1500 करोड़ रुपए उससे भी ज्यादा अकेले मेरे महाराष्ट्र के किसान परिवारों के खाते में जमा हुए। हमने प्रॉमिस किया था कि छोटे किसानों को, व्यापारियों और दुकानदारों को निश्चित पेंशन से जोड़ेंगे और कुछ दिन पहले इसको भी हमने डिलीवर कर दिया। हमने प्रॉमिस किया था कि जिस तरह देश के गांव-गांव में बिजली पहुंचाने का काम किया है, उसी तरह, और मेरी माताएं बहनें खास सुने, हमने जैसे शौचालय का काम चलाया, बिजली का चलाया, अब ठान के लिया है मेरी माताएं बहनें, घर घर जल पहुंचाने के लिए जुटेंगे, पानी पहुंचाएंगे। इस पर भी बहुत तेजी से काम आरंभ हो चुका है। हमने प्रॉमिस किया था कि देश के पशुधन को गांव और किसान की समृद्धि की रीढ़ बनाएंगे। देश के 50 करोड़ से अधिक पशुधन, उनको बीमारी से बचाने के लिए टीकाकरण का काम शुरू हो चुका है। और मैंने देखा है हमारे पॉलिटिकल पंडित, सरकार कोई भी काम करती है तो दिमाग में खपाते हैं, ये चुनाव है इसलिए किया, चुनाव है इसलिए किया। ये जो 50 करोड़ पशुधन को टीकाकरण का अभियान चलाया है, इन पॉलिटिकल पंडितों को पता होना चाहिए कि ये पशुधन वोट देने के लिए नहीं जाता है। हम काम देश के लिए करते हैं। हमने प्रॉमिस किया था कि आदिवासी युवाओं को शिक्षित करने के लिए, कौशल निर्माण के लिए एकलव्य मॉडल स्कूल का जाल बिछाएंगे। देश भर में चार सौ बासठ स्कूल की डिलीवरी का काम शुरू हो चुका है।
हमने प्रॉमिस किया था कि देश की सेना को सशक्त बनाने के लिए, अपने सैनिकों के सशक्तिकरण के लिए आवश्यक हर कदम उठाएंगे। हाल में दो महाशक्तिशाली हेलीकॉप्टर हमारी सैन्य शक्ति का हिस्सा बन चुके हैं। बहुत जल्द राफेल फाइटर जेट भी हमारे वायुसेना को सशक्त करेगा। तीनों सेनाओं के बीच बेहतर तालमेल के लिए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बनाने के लिए दशकों से चर्चा चल रही थी। ये फैसला भी मैंने 15 अगस्त को लाल किले पर से घोषित किया था और उसको भी आगे बढ़ा दिया। साथियों, देश की सुरक्षा तैयारियों को लेकर हमारी सरकार पूरी तरह प्रतिबद्ध है, अपने हर वायदे को पूरा कर रही है। लेकिन देश की रक्षा को लेकर पहले की सरकारों का कैसा रवैया रहा है, इसे बार-बार याद किए जाने की जरूरत है। भाइयों बहनों, हमारी सेना ने 10 साल पहले यानी 2009 में 1,86,000 बुलेट प्रूफ जैकेट की मांग की थी। बिना बुलेट प्रूफ जैकेट हमारा वीर जवान देश के दुश्मनों से लड़ रहा था। 2009 से लेकर अगले 5 साल बीच समय गया, लेकिन कांग्रेस की सरकार ने, एनसीपी के समर्थन से चल रही सरकार ने सेना की इस जरूरत पर ध्यान नहीं दिया। उनके लिए बुलेट प्रूफ जैकेट नहीं खरीदी। जब भाजपा एनडीए की सरकार आई तो हमने बुलेट प्रूफ जैकेट खरीदने की प्रक्रिया शुरू की। और ये हमारा Nashik तो भोंसले मिलिट्री स्कूल से जाना जाता है।
इतना ही नहीं, हमने व्यवस्थाएं बनाई ताकि ये जैकेट भारत में ही बने। साथियों, बीते पांच वर्षों में हमने न सिर्फ सेना की जरूरतों को, हमारे वीर जवानों की जरूरतों को पूरा किया, उन्हें बुलेट प्रूफ जैकेट दिलाई, बल्कि अब उससे भी एक कदम आगे बढ़ गए हैं। अब भारत दुनिया के उन कुछ देशों में शामिल हो गया है जो अंतर्राष्ट्रीय स्टैंडर्ड की बुलेट प्रूफ जैकेट बनाता है। इतना ही नहीं, दुनिया के सौ से ज्यादा देशों में आज भारत में बनी बुलेट प्रूफ जैकेट एक्सपोर्ट हो रही है, निर्यात की जा रही है। साथियों, भाजपा सरकार का मतलब ही है देश की सुरक्षा को सर्वोच्च प्राथमिकता। हमारे लिए देश से बड़ा कुछ नहीं। देश की उम्मीद ही हमारे लिए आदेश होता है। इसलिए हम वायदे करते हैं तो उसे पूरा करके भी दिखाते हैं। साथियों, हमने महाराष्ट्र सहित पूरे देश से प्रॉमिस किया था और हमने वादा किया था जम्मू एंड कश्मीर, जम्मू और कश्मीर और लद्दाख की समस्याओं के सम, के समाधान के लिए नई कोशिश, नए प्रयास करेंगे। आज मैं ये संतोष के साथ कह सकता हूं कि देश उस सपनों को साकार करने की दिशा में चल पड़ा है। जम्मू कश्मीर में भारत के संविधान को समग्रता से लागू करना सिर्फ एक सरकार का फैसला नहीं है, ये 130 करोड़ भारतीयों की इच्छा का, भावना का प्रकटीकरण।
ये फैसला जम्मू कश्मीर और लद्दाख के लोगों को हिंसा के, आतंक के, अलगाव के, भ्रष्टाचार के कुचक्र से निकालने के लिए है। ये फैसला भारत की एकता और अखंडता के लिए, ये हमारी प्रतिबद्धता तो थी। जम्मू कश्मीर के लोगों की आकांक्षा, उनके सपनों को पूर्ति का भी माध्यम बनने वाला है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या आप मेरे इस निर्णय से सहमत हैं? आप खुश हैं? आप खुश हैं? अभी मैं जब देवेंद्र जी बोल रहे थे तब आप नारा सुन रहा था, आप नारा लगा रहे थे, कश्मीर हमारा है, लगा रहे थे ना, लगा रहे थे ना। आम आम नारा लगाना है। अब हमें हिंदुस्तानियों ने कश्मीर बनाना है। कल तक कहते थे कश्मीर हमारा है, अब हिंदुस्तानी कहेगा हमें नया कश्मीर बनाना है, वहां फिर से एक बार स्वर्ग बनाना है, हर कश्मीरी को गले लगाना है। 40-40 साल तक 42,000 लोगों को जिस धरती पर मौत के घाट उतार दिया गया, जो धरती रक्त से रंग दी गई, अब 130 करोड़ देशवासियों का संकल्प है कि फिर एक बार उस कश्मीर को स्वर्ग बना के रहेंगे। सारा देश लगेगा। आप कश्मीर की भलाई के लिए आगे आएंगे, वहां के लोगों की भलाई के लिए आए, आगे आएंगे, उनके गांवों को ठीक करने के लिए आगे आएंगे। मेरी देशवासियों से यही अपेक्षा है, आओ कश्मीर के दुखों पर महरम लगाएं। 40 साल से उन्होंने जो यातनाएं झेली है, दिल्ली की गलत नीतियों के वो शिकार हुए हैं। अब देश का काम है उनको मुसीबतों से मुक्ति दिलाना। दोस्तों, भाइयों और बहनों, देश को एहसास है कि इस फैसले की आड़ में अस्थिरता और अविश्वास फैलाने की तमाम कोशिशें सरहद के पार से हो रही है। जम्मू कश्मीर में हिंसा भड़काने की भरपूर कोशिशें हो रही है, लेकिन जम्मू कश्मीर के युवा साथी, वहां की माताएं बहनें हिंसा के इस लंबे दौर से बाहर निकलने के लिए अब मन बना चुके हैं। वो विकास चाहते हैं, रोजगार के नए अवसर चाहते हैं। आपका ये सेवक, आपकी ये सरकार, आप सब लोगों के साथ को लेकर के जम्मू कश्मीर के, लद्दाख के लोगों के साथ मिलकर विकास का नया युग शुरू करने के लिए प्रतिबद्ध है। भाइयों और बहनों, जम्मू कश्मीर और लद्दाख नई संभावनाओं को गले लगा रहा है, लेकिन मैं हैरान हूं कि विपक्ष के हमारे साथी इसमें भी राजनीतिक स्वार्थ ढूंढ रहे हैं। इतना बड़ा फैसला देश ने लिया है, ये ठीक से लागू हो पाए और कम से कम परेशानी के साथ लागू हो पाए, इसके लिए पूरा देश एकजुट है। है कि नहीं है? पूरा देश एकजुट है कि नहीं है? हिंदुस्तान के हर कोने में लोग एकजुट है कि नहीं है? गांव का भी इंसान साथ है कि नहीं है? पढ़ा लिखा भी साथ है कि नहीं है? अनपढ़ व्यक्ति भी साथ है कि नहीं है? बड़े बुजुर्ग भी साथ है कि नहीं है? नौजवान भी साथ है कि नहीं है? लेकिन दुर्भाग्य से कांग्रेस के, एनसीपी के वरिष्ठ नेताओं को जिस तरह का बर्ताव और सहयोग करना चाहिए था वो दिख नहीं रहा है। विपक्ष के नाते वो सरकार की आलोचना करे, मेरी आलोचना करे, देवेंद्र जी की आलोचना करे, यह उनका अधिकार है। लेकिन राष्ट्रहित में ऐसी बातें करना जो आतंक परस्तों के लिए अपप्रचार का हथियार बन जाए, विदेशों में उनके बयानों के आधार पर भारत पर हमला हो, ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। ऐसे लोगों को पहचानने की जरूरत है।
साथियों, कांग्रेस की कंफ्यूजन ये तो मुझे समझ आती है, लेकिन शरद पवार, आप जैसा अनुभवी नेता जब कुछ वोट के लिए गलत बयानी करने लगे तब बहुत दुख होता है। शरद पवार जी को पड़ोसी देश अच्छा लगता है, ये उनकी मर्जी। वहां के शासक प्रशासक उनको कल्याणकारी लगते हैं, ये भी उनका आकलन है। लेकिन ये पूरा महाराष्ट्र जानता है, पूरा भारत जानता है, पूरी दुनिया जानती है कि आतंकी फैक्ट्री कहां पर है और जुल्म और शोषण की तस्वीरें कहां से आती है। साथियों, राजनीति में नेताओं की, दलों की हार जीत होती रहती है, लेकिन देश को जिताना हम सभी का दायित्व होता है। महाराष्ट्र की इस भूमिका की विशेषता है कि हमारी आस्था की विरासत तो है ही, वीरता और राष्ट्रभक्ति का भी स्वर्णिम इतिहास रहा है। छत्रपति शिवाजी महाराज ने स्वराज्य का संकल्प लेकर मातृभूमि की रक्षा के लिए अपना सब कुछ न्योछावर करने का आदर्श हमारे सामने रखा था। महाराष्ट्र की इस धरती ने स्वातंत्र्य वीर सावरकर जैसे महान सपूत को जन्म दिया है और सावरकर जी का नासिक से नाता हर कोई जानता है। स्वतंत्रता के लिए हर यातना को मुस्कुराहट के साथ सहने वाले सावरकर ने हमें राष्ट्रवाद के अभूतपूर्व संस्कार दिए। इस धरती ने ज्योतिबा फुले, सावित्रीबाई फुले, डॉक्टर बाबा साहब आंबेडकर जैसे अनेक समाज सुधारकों को गढ़ा है। इन्होंने भारत में सामाजिक समरसता की भावना विकसित की। गरीब हो, वंचित हो, पीड़ित हो, शोषित हो, हर किसी को सम्मान के साथ जीने के लिए प्रेरित किया। भाई और बहनों, इन तमाम विभूतियों ने अपने लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए हमेशा मिशन के साथ काम किया। मुझे खुशी है कि आज का भारत, नया भारत भी अपनी समस्याओं के समाधान के लिए संकल्पबद्ध होकर निकला है, मिशन पर निकला है। देश के हर गरीब परिवार को अपना पक्का घर देने के संकल्प को पूरा करने के लिए हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। महाराष्ट्र सहित पूरे देश में करीब 2 करोड़ आवास बन चुके हैं। देश की गरीब बहनों को धुएं से मुक्ति के मिशन का पहला पड़ाव हमने पूरा कर लिया है। कुछ दिन पहले औरंगाबाद में ही देश का 8 करोड़वां उज्ज्वला गैस कनेक्शन दिया गया है। स्वच्छ भारत मिशन को लेकर आपने अभूतपूर्व काम किया है, जिसका परिणाम है कि बहुत ही जल्द पूरा देश खुद को खुले में शौच से मुक्त घोषित करने वाला है। इसी तरह साल 2022 तक भारत को सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त करने का अभियान भी तेजी से चल रहा है। महाराष्ट्र के आप सभी साथी भी स्वच्छता ही सेवा अभियान के तहत इससे जुड़े हैं। 2 अक्टूबर तक जब राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की 150वीं जयंती देश मना रहा है, तब तक बड़ी मात्रा में प्लास्टिक से जुड़े कचरे से हमें देश को निजात दिलानी है। साथियों, जल जीवन मिशन से जल संरक्षण का और घर घर जल पहुंचाने का एक व्यापक अभियान देश में चल रहा है। मैं आप सभी को, फडणवीस जी की टीम को बधाई देता हूं कि इसमें महाराष्ट्र प्रशंसनीय काम कर रहा है। जलयुक्त शिवार इस अभियान के तहत आप सभी ने 17,000 से अधिक गांवों को जल संकट से मुक्ति दिलाने में मदद की है। ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। आने वाले 5 वर्षों में हमें इस अभियान को और गति देनी है, ताकि महाराष्ट्र के मेरी बहनों को, मेरे किसान भाइयों को पानी के लिए तरसना न पड़े।
एक बार महाराष्ट्र पानी के मामले में समर्थ हो गया, संपन्न हो गया, तो यहां के सामान्य जन की प्रगति को, किसानों की खुशहाली को, नए नए उद्योगों से बनने वाले अवसरों को कोई रोक नहीं सकता। भाइयों और बहनों, बीते पांच वर्षों में भाजपा की सरकारों ने महाराष्ट्र को विकास का डबल इंजन दिया है। यहां युवाओं के लिए रोजगार के नए अवसर बनाने पर बल दिया है। महाराष्ट्र में हेरिटेज टूरिज्म की संभावनाओं को तराशा जा रहा है। यहां नासिक में ही आप देख सकते हैं कि कैसे देश के दूसरे हिस्से से यहां की कनेक्टिविटी को मजबूत किया जा रहा है। यहां के हवाई अड्डे को उड़ान योजना से जोड़ा गया है। साथ ही स्वदेश दर्शन योजना के तहत नासिक को रामायण सर्किट में शामिल किया गया है। त्र्यंबकेश्वर ज्योतिर्लिंग में भक्तों के लिए सुविधाओं का विकास प्रसाद योजना के तहत किया जा रहा है। सरकार की पूरी कोशिश है कि देश भर के श्रद्धालु और पर्यटक यहां आराम से पहुंचे और पूरी संतुष्टि के साथ अपने घर लौटे। साथियों, टूरिज्म के साथ साथ यहां उद्योगों को भी प्रोत्साहित किया जा रहा है। मेक इन इंडिया के अभियान को भी नासिक और महाराष्ट्र में गति मिल रही है। आने वाले समय में नासिक भारत की सुरक्षा के साजो सामान को निर्माण करने वाला अहम सेंटर बनने वाला है। यहां डिफेंस इनोवेशन हब बने, इस पर काम चल रहा है। इतना ही नहीं, महाराष्ट्र में जो four multi modal logistic logistic park बन रहे हैं, उसमें से एक नासिक में ही बनने वाला है। हमारा प्रयास है कि महाराष्ट्र के तटीय क्षेत्रों में इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत किया जाए, पोर्ट्स की कनेक्टिविटी को सशक्त किया जाए। इसके लिए सागरमाला योजना के तहत देश भर में करीब ढाई लाख करोड़ रुपए का निवेश किया जा रहा है, जिसका एक बड़ा हिस्सा महाराष्ट्र को भी मिल रहा है। भाइयों और बहनों, विकास के लिए समर्पित और भ्रष्टाचार से मुक्त सुशासन जो बीते पांच वर्ष में यहां फडणवीस जी और उनकी टीम ने दिया है, उसको हमने जारी रखना है, आगे बढ़ाना है, नई ऊर्जा, नई ताकत देना।
महाराष्ट्र की प्रगति के लिए दिन रात सोचने वाली सोच को समर्थन देना जरूरी है। महाराष्ट्र लोड शेडिंग के अंधेरे में वापस ना चला जाए, इसके लिए भाजपा सरकार बहुत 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 जरूरी है। साथियों, आज देवेंद्र जी की नासिक में महाजनादेश यात्रा का यहां भले ही समापन हो रहा है, लेकिन जन आशीर्वाद के लिए महाराष्ट्र के एक एक भाजपा कार्यकर्ता का संकल्प आज से शुरू हो रहा है। और आज मैं जब नासिक आया हूं, नासिक के साथ प्रभु रामचंद्र जी का नाम भी उतना ही जुड़ा हुआ है। तो मैं आज एक और बात भी बताना चाहता हूं। मैं देख रहा हूं पिछले दो तीन सप्ताह से कुछ बयान बहादुर लोग, कुछ बड़बोले लोग अनाप शनाप बयानबाजी राम मंदिर लेकर के शुरू कर दी है। देश के सभी नागरिकों का भारत की सुप्रीम कोर्ट के प्रति सम्मान बहुत आवश्यक होता है। जब मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा हो, सब पक्ष अपनी बात रख रहे हो, सुप्रीम कोर्ट लगातार समय निकाल करके बातों को सुन रही हो, तो मैं हैरान हूं, ये बयान बहादुर कहां से टपक गए हैं? क्यों पूरे मामले में अड़ंगे डाल रहे हैं? हमारा सुप्रीम कोर्ट पे भरोसा होना चाहिए, हमारा बाबा साहब आंबेडकर ने जो संविधान दिया है उस पर भरोसा होना चाहिए, हमारा भरोसा भारत की न्याय प्रणाली पे होना चाहिए। और इसलिए आज नासिक की पवित्र धरती से मैं देश भर में ये जो बड़बोले लोग हैं, बयान बहादुर लोग हैं, उनको हाथ जोड़ करके विनती करता हूं, भगवान की खातिर, प्रभु राम की खातिर, आंख बंद करके सिर्फ और सिर्फ भारत की न्याय प्रणाली के प्रति श्रद्धा रखे।
खैर साथियों, जिस उत्साह और उमंग के साथ आप आए हैं, अब घर घर जाना है, एक एक मतदाता को मिलना है, इस अभियान को आगे बढ़ाना है। इसी विश्वास के साथ चला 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 पुन्हा चला पुन्हा आणूया आपले सरकार। जय भीम, जय भवानी, जय भवानी, जय शिवाजी, जय शिवाजी। दोनों मुट्ठी बंद करके बोलिए भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। बहुत बहुत धन्यवाद।